नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Printer Ko अपने वाईफाई से कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास राउटर है यानी वाईफाई, तो हम इससे कनेक्ट करने वाले हैं अपने Printer को। तो कैसे कनेक्ट करेंगे आइए जानते हैं। तो यहाँ पे आप इसे अपने फ़ोन के वाईफाई से भी कनेक्ट कर सकते हैं, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। सबसे पहले आपको ध्यान देना है, यहाँ पे आपको एक वायरलेस वाला बटन दिखाई देगा कुछ ऐसा, तो आपको इस पर क्लिक करना है यानी इसको प्रेस करना है। यहाँ पे आपको दिखाई देगा वायरलेस ऑफ, शायद आपका ऑफ होगा पहले से। यहाँ पे आप सेटिंग में जाएं, तो हम सेटिंग में जाते हैं। यहाँ पे वायरलेस ऑफ है, नीचे की तरफ आपको जाना है। यहाँ पे आपको मिलेगा वायरलेस सेटअप विजार्ड। यहाँ पे आपको मिलेगा वायरलेस सेटअप विजार्ड या वाईफाई, तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं मिलेगी, आप इसे ढूंढ लीजिए और ओके कर लीजिए। यहाँ पे आपके जो भी नेटवर्क होंगे आसपास में, वाईफाई जो भी होंगे, सर्च करने लग जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ हमारा वाईफाई का नाम आ गया है Knowledge In Hindi. तो आपको इस पे जाना है, अपने वाईफाई के नेम पे ओके पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे कह रहा है पासवर्ड डालिए, तो आपके वाईफाई का पासवर्ड जो भी है डाल दीजिए। तो यहाँ पे नंबर दिखा रहा है, तो आपको आना पड़ेगा इस पर। तो यहाँ पे हम हमारे पासवर्ड डाल देते हैं इसका double one double two double three double four. इसके बाद हम इसे डन पे क्लिक करते हैं। तो हम डन पे आ चुके हैं, ओके पे क्लिक करते हैं। यहाँ दिखा रहा है ये, ओके पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको हल्का सा वेट करना है और यहाँ पे फिर आपके पास ये वाला पेज आ सकता है। तो यहाँ पे कह रहा है प्रिंट कंटिन्यू, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। और, और यहाँ पे आपको जो Printer है आपके वाईफाई से कनेक्ट हो गया है। यहाँ पे कह रहा है कैंसिल कर देते हैं हम इसको फ़िलहाल, और इसको हम होम बटन कर देते हैं। इसका फ़ायदा ये है, मान लीजिए आपका Printer और आपका लैपटॉप या कंप्यूटर एक ही नेटवर्क से कनेक्ट है, यानी एक ही वाईफाई से कनेक्ट है, तो यहाँ पे आप बिना वायर के आप प्रिंट निकाल पाओगे। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।